हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आपका ट्यूटर बेरा एजुकेशन का चैनल है और एक जट टीचर का मकसद अपने स्टूडेंट्स को मोटिवेट करना होता है आज हम इस वीडियो में ऐसी मोटिवेशनल की बात करेंगी आज जब देश कोरोना वाइरस नाम की बेहंकर मामारी से जूज रहा है सरकार ने इस बीमारी से देश को आपको बचाने के लिए लौकडाउन का आदेश चारी किया है तो कि आप लोगी देश है आपकी सुरक्शाई देश की सुरकार को फायदा कम नुकसान जदा है दिवस्ता देश का economic structure गिर रहा है PM fund सरकार आपकी safety पर खर्च कर रही है और ऐसे समय में अगर आप देश सरकार को कोसने के जगे lockdown का पालन करे और आप में जो भी hooner skill है उसे अपना और देश का भला करे अब आप कहेंगे कि हम में कोई special talent नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं सबसे पहले पता दे कि कोई भी मुनिशे आम नहीं होता और कोई भी खास नहीं होता बस जो अपने समय का सदुपयोग करता है वो खास बन जाता है अब सरकार को घरेलू जगडे का solve करने के लिए हेलप लाइन नमबर जारी वो दीरे दीरे बढ़ाने पड़ रहे हैं क्यों समय का सदुपयोग ना कर हम लड़ाई जगडे कर रहे हैं और अपना भी समय करने और देश और सरकार का भी जगडे करने वाले भी आम लोग ही है क्योंकि इसी स्कूल कॉलेज में जगडे की special degree नहीं दी जाती है देखिए आज हम इस वीडियो में दो बड़े lockdown के समय सदुपयोग का उधारन पेश करेंगे पहला केस है चंपावत के राज शिवर का चंपावत का राज शिवर किसे अन्य शेतर में लगने वाले शिवर की तरह ही है क्योंकि कई परवासी मजदूर रह रहे हैं यह खास इस बात से बन गया कि चंपावत के डियम एसन पांडे ने जिले के सबी केंद्रों में साक्षरता योग और सांस्कृतिक कारेक्रिम चलाए तकि जो परवासी मजदूर फस गए हैं उनमें तनावना हो इसमें कई शिवर को के डियूटी लगाई गई इनमें से कई तो 50 की उमर भी पार कर चुके हैं इन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि वो कभी पढ़ लिख सकेंगे वे खुश हैं क्यों उन्हें आप कोई ठग नहीं सकता और वे इस लोगडाउन के पीरेट को कभी नहीं भूल पाएंगे दूसरा केस है महरास्ट के वाशिम जिले के तार खेड़ा गाउं के एक दमपती का गजानन पक मांडे मजदूरी का काम करते हैं लोगडाउन के चलते काम ना मिलने पर दोनों पती पतनी ने सोचा क्यों ना घर पर ही कुछ मजदूरी कर ली जाए इसने घर में बैठे बैठे पती पतनी ने घर के आंगन में कुवा कुद ना शुरू किया उनकी मैनत रंग लाई और 21 दिन में 25 फीट की गहराई में दमपती को मीटा पानी मिल गया इलाके के लोग उनकी महमनत की खूब वावाई कर रहे हैं अब हम यहां यह नहीं कह सकते कि आप गड़ा कोदे या कुवा कोदे हम यह कह रहे हैं कि अगर आप स्टूनेंट्स हैं तो अपनी पढ़ाई पर फोकस कीजिए अच्छे से पढ़ाई कीजिए समझे कि आपको तैयारी के लिए एक्ट्रा टाइम मिल गया माईलाए अपने घर से ही ओनलाइन सिलाई कुकिंग सिखा सकती है या अपनी स्किल को इंक्रीस कर सकती है वैसे भी यूट्यूब पर बैसे ग्रैस्पी की वीडियो ही ज़्यादा वाइरल हो रही है तो फ्रेंड्स अब आप यह ता कीजिए कि आप में को किस काम में महायरत है और उसी में अपना फोकस कीजिए बेवज़ा ना किसी से लड़ाई या कोसने में समय बरबात कीजिए तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलिए थैंक्स फॉर वाचिंग आपका ट्यूटर